तारीख पर तारीख, तारीख पर तारीख, तारीख पर तारीख मिलती रही है मिलॉर्ड, लेकिन इंसाफ नहीं मिला। तो फिर से एक बार यहाँ पर जो है कोर्ट ने तारीख दे दी है। ऐसा कब तक चलेगा ये बात समझ नहीं आती। फिर से यहाँ पर जो है तेईस सितंबर की जो है नई डेट यहाँ पर इस ओबीसी आरक्षण को लेकर कोर्ट ने दी है। अब यहाँ पर सवाल ये है कि तारीख को कब तक हम एक्सेप्ट करेंगे। आप लोग जितने भी हैं, मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करता हूँ कि हम मध्य प्रदेश के जो चीज़ें हो रही है भर्ती को लेकर या फिर जो है नौकरी को लेकर, एक तो पहली चीज़ मध्य प्रदेश में जो वैकेंसी आती है उसमें भंडारा किया जाता है और इस भंडारे में पूरे भारत के स्टूडेंट को जो है फॉर्म फिलअप करने के लिए दिया जाता है। ये बहुत बड़ी गलत चीज़ है। दूसरी चीज़ यहाँ पर जो है चार सालों से कोई बड़ी भर्ती नहीं आई है, ना तो पुलिस की आई है, ना ही फॉरेस्ट गार्ड, ना ही जेल प्रहरी। और जेल प्रहरी की अभी जो भर्ती आई है यहाँ पर सिर्फ जो है दो या तीन सौ वैकेंसी यहाँ पर रखी गई है, उसमें भी पूरे भारत के युवाओं को फॉर्म भरने के लिए दिया जा रहा है। तो यहाँ पर आप लोगों को मैं बता दूँ कि जो है मैंने एक डिस्क्रिप्शन में telegram चैनल का लिंक दिया है, आप सभी लोग जुड़े एक साथ जो है लगातार हमको दो से तीन दिन जो है ट्वीट करना होगा। अब यहाँ पर बात आती है कि M P P S C का रिज़ल्ट जो अटका हुआ है, ओबीसी आरक्षण को लेकर जो फैसला नहीं आ पा रहा है, उस पर तारीख पे तारीख आ रही है, तो ये रिज़ल्ट कब तक आएगा? तो यहाँ पर वो सवाल का जवाब एक ही होगा आप लोगों के लिए कि यहाँ पर जब तक ये मसला जो है हल नहीं होता है कि यहाँ पर जो है आपके सत्ताईस परसेंट आरक्षण ओबीसी को दिया जो मसला चल रहा है उसके ऊपर, तो यहाँ पर अभी जो है रिज़ल्ट की कोई यहाँ पर संभावना नहीं है जब तक ये केस क्लियर नहीं होगा तब तक। और केस क्लियर करने के लिए जो है यहाँ पर या भर्ती लाने के लिए नई भर्ती, पुलिस की भर्ती हो या फिर जो है एसआई की भर्ती हो मध्य प्रदेश में, इन सब चीज़ों के लिए सभी को एक साथ आना होगा। ऐसा नहीं है कि यहाँ पर जो है आप लोग चुपचाप हाथ पे हाथ धर के अगर बैठोगे तो कुछ होने वाला यहाँ पर नहीं है। सिर्फ तारीख पर तारीख और जो है ये उपचुनाव के चक्कर में जो है ये सब चीज़ें जो है राजनीति युवाओं के साथ हो रही है। आप लोग सहमत है नहीं है इस पर कमेंट आप लोगों की चाहिए। वीडियो को शेयर ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को telegram चैनल से जोड़िएगा, वहाँ पर आप लोगों को जानकारी पूरी मिलेगी कि किस टाइप से जो है ट्वीट ट्रेंड करना है, क्या करना है, कब करना है। साथ आना होगा तभी ये जो है मध्य प्रदेश की स्थिति सुधर पाएगी और युवाओं को जो है इंसाफ मिल पाएगा। तो यहाँ पर फिर से एक बार जो है तारीख दे दी गई है तेईस सितंबर, क्योंकि आज जो है आना था, पिछले बार भी जो है आज की तारीख अठारह अगस्त दी गई थी, लेकिन और फिर से एक बार तारीख आ गई है। जब तक तारीख आती रहेगी तब तक रिजल्ट की कोई यहाँ पर चांसेस नहीं बन रहे हैं, ठीक है। तो प्रीलिम्स जो मेंस की तैयारी कर रहे हैं वो अपनी तैयारी स्टार्ट रखें जब भी आए, लेकिन अपनी तैयारी में आप लोग कमी ना करें। ये अपडेट थी, वीडियो को लाइक ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए, telegram चैनल से जुड़ जाइए। जय हिंद, वंदे मातरम।